हेलो दोस्तों, आपका फिर स्वागत है मेरे चैनल Unlocking Gyan में। आज के वीडियो में मैं आपको एक अनोखी चीज़ दिखाने वाला हूँ। अगर आपने ice Age movie देखी है तो आपको ज़रूर ये वीडियो बहुत अच्छा लगेगा। हो सकता है आपने ये चीज़ पहले अपने आमने सामने ज़िंदगी में देखी हो या ना देखी हो, मगर मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूँ इस चीज़ के बारे में पूरी जानकारी। तो अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करना और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो दोस्तों, टाइम वेस्ट किए बगैर मैं आपको जल्दी से पहले ये चीज़ दिखा देता हूँ। तो ये है Acorn. तो आपने अगर इसे पहचान लिया हो तो आप समझ गए होंगे ये क्या चीज़ है। तो जल्दी से हम पहले बात कर लेते हैं ice Age movie की। अभी तक ice Age movie जो है, जो कि डिज्नी का प्रोडक्शन है, इसकी पाँच फिल्में ऑलरेडी रिलीज़ हो चुकी हैं, जो मैं आपको भी फ्लैश करके दिखा देता हूँ। तो सबसे पहली जो ice Age movie थी वो 2002 में आई थी। उसके बाद सेकंड वाली जो थी वो the melt down 2006 में आई थी। थर्ड वाली डॉन ऑफ द डायनासोर्स जो आई थी वो 2009 में आई थी। और फोर्थ वाली थी कॉन्टिनेंट ड्रिफ्ट 2012 में। फिफ्थ जो थी, जो लास्ट अभी रिलीज हुई थी 2016 में, वो थी कोलिजन कोर्स। अभी जो छः साल बाद सिक्स्थ मूवी जो है 2022 के लिए ऑलरेडी अनाउंस हो चुकी है, जिसका नाम है adventures of buck wild. तो ये वाली जो है छठी वाली आने वाली है। इन सारी मूवी में अभी तक आपने नोटिस किया होगा एक गिलहरी जैसा एक जानवर दिखाया गया है जिसके लंबे लंबे दांत हैं। इसका मूवी में जो नाम है वो एक Scrat है। तो बहुत लोगों को डाउट है और समझ नहीं आता वो क्या nut है, क्योंकि ये जनरली इंडिया में देखने में नहीं मिलता है। या एग्जैक्टली आपको कहाँ देखने के लिए मिलेगा मैं आपको इसके बारे में सारी डिटेल्स, डिटेल्स बताऊंगा। तो ये जो Acorn है ये एक फ्रूट होता है, ये एक Oak Tree में पाया जाता है। Oak Tree में जनरली जो है इंडिया में बहुत कम जगहों में ही मिलता है। Oak Tree mainly जो है वो नॉर्थ अमेरिका साइड और मैक्सिको साइड में ही पाया जाता है। बेसिकली Oak Tree जो है वो अभी मैं आपको फ्लैश करके दिखा देता हूँ, कुछ इस तरीके का दिखता है। ये पेड़ जो है ज़्यादातर जो है अपनी लकड़ी वगैरह के लिए बाहर के देश में यूज़ होता है। ये इसकी छांव वगैरह बहुत ही कम होती है। इंडिया में आपको ये वाला जो Oak Tree का पेड़ है ये ज़्यादातर हमें उत्तराखंड में देखने को मिल जाता है। अगर आप नैनीताल की साइड पे जाएंगे तो डेफिनेटली आपको ये पेड़ कुछ जगहों में देखने को मिल जाएगा। तो ये जो फ्रूट है ये Oak Tree का ही है, इसे बोलते हैं Acorn. ये इंसान के खाने लायक नहीं होता है, क्योंकि अगर आप इसके अंदर जो तोड़ के जो उसके अंदर nut होता है उसमें एक केमिकल पाया जाता है जिसे टेनिस बोलते हैं। ये थोड़ा टॉक्सिक होता है तो इसे इंसान नहीं खाते हैं और ये काफ़ी हार्ड भी रहता है। जब ये कच्चा होता है तो ज़्यादातर जो भी वाइल्ड एनिमल्स, पक्षी वगैरह होते हैं वो सभी इस नट्स को खाते हैं। तो दोस्तों ये जो Oak Tree होता है, हिंदी में इसका नाम जो है बलूत का पेड़ या फिर शाह बलूत इसे बोलते हैं। इसकी जो प्रजाति मेनली इंडिया में पाई जाती है वो सिल्वर Oak Tree नाम से जानी जाती है, मगर बाहर के देश में जैसे कि मैंने आपको बताया नॉर्थ अमेरिका वगैरह साइड में वहाँ पे इसकी 90 से ज़्यादा प्रजातियां हैं और मैक्सिको में तो 160 के आसपास प्रजातियां पाई जाती हैं। तो ये जो हमारे पास Acorn का भी nut आप देख सकते हैं। मैं इसको चारों तरफ से आपको दिखा देता हूँ। काफ़ी हल्का होता है और आप बिल्कुल इससे देख के समझ गए होंगे ये एग्जैक्टली वही चीज़ है जिसके पीछे उस मूवी में वो गिलहरी दौड़ती रहती है। तो आज मैं आपको इसको तोड़ के भी दिखाने वाला हूँ। मेरे पास ऐसे एक दो और पड़े हैं तो मैं आपको तोड़ के दिखाऊंगा इसके अंदर वो nut देखने में कैसा होता है। तो मैं इस वाले सैंपल को आपको तोड़ के दिखाने वाला हूँ अंदर से क्या होता है। मेरे पास दो और पड़े हैं। अगर आपका क्वेश्चन है कि ये मेरे को ये कहाँ मिले, तो मैं जब नैनीताल लास्ट ईयर घूमने गया था, ये तब से मेरे पास रखे हैं। मेरे को वीडियो बनाने का टाइम नहीं मिला, सोचा आज आपको दिखा दूं। तो इस वाले सैंपल को जो मेरे पास थर्ड वाला है, इसको मैं आज आपको तोड़ के दिखाता हूँ इसके अंदर ये किस तरीके का इसके अंदर nut सा रहता है। तो पहले अगर इसका ये शेल जो है ऊपर वाला बहुत ईजिली हट जाता है, तो इस तरीके की ये कैप ही रहती है, इसमें कुछ नहीं है और अंदर कुछ इस तरीके का ये nut रहता है। अब इसके अंदर तोड़ के देखते हैं क्या निकलता है। तो देखिए एक ही हिट में ये टूट गया है। अब इसके अंदर मैं पास करके आपको निकाल के दिखाता हूँ इसके अंदर क्या था। तो इसका जो छिलका है वो बहुत ही कागज़ की तरह पतला है। तो अंदर अगर आप देखें तो ये वाली गिरी रखी हुई है। तो होप आज आप समझ गए होंगे कि मूवी में जो दिखाया जाने वाला बार बार जो हमें वो सीन दिखाया जाता है कि जो एक गिलहरी जैसी चीज़ है सेक्रेट वाली, वो किस चीज़ के पीछे दौड़ती रहती है। तो होप आपको ये मेरा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। आपकी क्वेरी फाइनली ये खत्म हो गई होगी, वो nut कैसा सच्ची में देखने को मिलता है। तो दोस्तों अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया तो आप मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अगर आप अपने दोस्तों को भी बताना चाहते हैं और ये nut का वीडियो दिखाना चाहते हैं तो उनके साथ जरूर शेयर करना। जिन्होंने भी ये ice age movie देखी है उनके मन में भी ये डाउट जरूर रहा होगा ये असल ज़िंदगी में देखने में ये nut कैसा दिखता है।